नमस्कार दोस्तों, study iq में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Ratle Hydroelectric Project के बारे में, जिसको कुछ ही दिन पहले केंद्र सरकार के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया है। अब इस पर काम शुरू हो सकता है। तो ये प्रोजेक्ट स्थित है चेनाब नदी पर और jammu kashmir के लिए इसकी क्या इंपॉर्टेंस होगी इसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो ट्विटर, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ मेरा आईडी है, इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और इसी नाम से आपको टेलीग्राम चैनल भी मिलेगा जहां पर मेरे सभी लेक्चर्स के पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। studyIQ UPSC aspirants के लिए एक स्मार्ट कोर्स लेकर आया है जिसकी मदद से आप घर बैठे इस exam की प्रिपरेशन कर सकते हैं और इसे क्रैक भी कर सकते हैं। इस कोर्स में मल्टीपल वीडियोज़ हैं, प्लस इसमें क्विज हैं और बहुत सारे अन्य फीचर्स हैं। इन सभी फीचर्स को अवेल करने के लिए आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी होगी या फिर आप कंप्यूटर या लैपटॉप पर भी इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं study I Q dot com website पर जाकर। अभी रिपब्लिक डे के उपलक्ष्य में study iq अपने कोर्स पर 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहा है, तो आपको कोड यूज करना है रिपब्लिक 10 और आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। तो दो दिन पहले ये न्यूज़ आई थी 20 जनवरी को कि कैबिनेट ने, केंद्र सरकार की कैबिनेट ने 5,282 करोड़ रुपए के ratle project को अप्रूवल दे दिया है। 850 मेगावाट यहाँ पर बिजली का उत्पादन किया जाएगा और ये प्रोजेक्ट कई सालों से डिलेड था, लेकिन अब इसका इनॉग्रेशन किया गया। jammu kashmir के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर इसका अनाउंसमेंट भी किया। और आपको मुझे अब कमेंट में ये बताना है कि jammu kashmir यूनियन टेरिटरी के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है। तो ये प्रोजेक्ट जो काफ़ी लंबे समय से अटका हुआ था, अब इसको अप्रूवल मिल गया है और इस पर अब काम जल्द ही शुरू हो जाएगा और विद इन 5 ईयर्स ये टारगेट है, 60 मंथ्स के अंदर अंदर ये ऑपरेशनल हो जाना चाहिए। आइए मैप में इस डैम की लोकेशन को हम देख लेते हैं। तो अगर हम Jammu and Kashmir union territory पर जूम इन करें तो यहाँ पर जम्मू डिवीजन में आता है किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट और इसी किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट से होकर बहती है चेनाब नदी। तो ये चेनाब नदी बह रही है जहां पर मैं इस वक्त अपना माउस का पॉइंटर घुमा रहा हूं और इसी किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट में एक गांव है ड्रबशला नाम का, यहां पर ये डैम बनने जा रहा है। तो ये इस डैम की लोकेशन होगी। अब एग्जैक्टली कहां पर बनेगा, थोड़ा सा 150 मीटर आगे पीछे भी हो सकता है, तो वो तो डिपेंड करेगा जो रिपोर्ट होगी फिजिबिलिटी स्टडीज के अकॉर्डिंग। बट ये चेनाब नदी बह रही है और इस पर यह डैम बनेगा और इस डैम से पन बिजली का उत्पादन किया जाएगा। हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट होगा, याद रखिएगा। इससे इरिगेशन के लिए पानी ड्रॉ नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता आपको आगे समझाता हूं। तो आपको अप्रोक्सीमेट इसकी लोकेशन का पता होना चाहिए कि किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट है और ये चेनाब नदी पर बनने जा रहा है। इस प्रोजेक्ट की कैपेसिटी होगी 850 मेगावाट। तो द्रबशाला नाम की जगह है, पीडीएफ डाउनलोड करने वालों की सहूलियत के लिए यहाँ पर मैंने इसको मार्क करके रख दिया है। तो ये प्रोजेक्ट कौन बना रहा है? ये एक जॉइंट वेंचर बनाएगा और ये जॉइंट वेंचर किसके बीच में है?
एनएचपीसी, इसका पहले नाम था national hydro power corporation limited, लेकिन अब इसको एनएचपीसी ही कहते हैं। उन्होंने ये लंबा चौड़ा नाम हटाकर केवल एनएचपीसी अपना नाम कर दिया है। तो एनएचपीसी जो कि केंद्रीय सरकार का एक उपक्रम है, उसके और Jammu Kashmir state power development corporation के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है, जिसके तहत ये दोनों मिलकर एक नई कंपनी बनाएंगे, एक नया जॉइंट वेंचर बनाएंगे। शायद इसका नाम इस तरह का कुछ रहेगा, रातले पावर प्रोजेक्ट कंपनी या जैसा भी इसका नाम होगा। और इसमें 51% स्टेक होगा एनएचपीसी का, यानी कि केंद्र सरकार का, और Jammu Kashmir power development corporation का 49% स्टेक रहेगा। तो आधा आधा दोनों का स्टेक रहेगा। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इसे एक एक्स्ट्रा 776 करोड़ का ग्रांट भी देगी Jammu Kashmir यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट को, और ये पैसा कहां लगाया जाएगा? उसी जॉइंट वेंचर कंपनी में। एनएचपीसी भी 808 करोड़ रुपए अपने इंटरनल रिसोर्सेज से यहां पर इन्वेस्ट करेगी और उम्मीद है कि 60 मंथ्स यानी कि 5 साल के अंदर अंदर ये प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा और कमीशन हो जाएगा। कमीशन होने का मतलब है कि उससे बिजली का उत्पादन शुरू हो जाएगा। अब इसको फीजिबल बनाने के लिए, इस प्रोजेक्ट को फीजिबल बनाने के लिए Jammu Kashmir को कई रियायतें दी गई है, जैसे कि वाटर यूजेज चार्जेस में 10 साल की रियायत दे दी गई है। स्टेट शेयर ऑफ जीएसटी जो होगा उसको रीइंबर्स भी किया जाएगा इस वाले प्रोजेक्ट को related. Waiver of free power to union territory of Jammu and Kashmir in a decremental manner. तो जो फ्री पावर वाला पार्ट है वो पहले मिलेगा, लेकिन फिर धीरे धीरे उसे डिक्रीज कर दिया जाएगा। अब Jammu Kashmir में वाटर रिसोर्सेज की बात करें तो यहाँ पर इतने रिसोर्सेज हैं, इतनी नदियां हैं कि 35,000 करोड़ के पावर प्रोजेक्ट्स यहाँ पर बन सकते हैं और एनएचपीसी इनमें से कई प्रोजेक्ट्स में ऑलरेडी इन्वॉल्व है। Ratle project की 40 ईयर लाइफ साइकिल मानी जा रही है और इस 40 ईयर साइकिल में 5,290 करोड़ जितना फ्री बिजली ये Jammu Kashmir यूनियन टेरिटरी को प्रोवाइड करवाएगा और इसमें जो वाटर यूजेज चार्जेस पर लेवी होगी वो 9,500 करोड़ रुपए के आसपास होने वाली है। अब सारे जो प्रोजेक्ट्स चेनाब नदी पर या फिर इंडस रिवर पर बन रहे हैं वो देखे जा रहे हैं सीपीईसी के कंपैरिजन में। हालांकि सीपीईसी का स्केल काफी बड़ा है सीपीईसी, लेकिन चाइना की मदद से जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं पाकिस्तान में, उनके कंपैरिजन में भारत में जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पर अभी काफ़ी फोकस है। तो चाहे वो चेनाब नदी पर हो या इंडस नदी पर भी बहुत सारे छोटे छोटे डैम बन रहे हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। आप चाहें तो उस पर एक अलग वीडियो भी बन सकता है, कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको चाहिए अलग वीडियो। तो बेसिकली indus water treaty सारा मुद्दा यहाँ पर उस पर आ जाता है। indus water treaty 1960 में साइन करी गई थी भारत पाकिस्तान के बीच में। वर्ल्ड बैंक इसमें एक और सिग्नेटरी था, वर्ल्ड बैंक ने दोनों के बीच में मध्यस्थता कराई थी और इसके तहत ये hydropower project बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान ने लगातार इस पर ऑब्जेक्शन उठाए थे कि चेनाब नदी पर आप indus water treaty के अनुसार कोई भी डैम नहीं बना सकते। अब ये indus water treaty की डिटेल्स आपको जाननी है तो गौरव सर ने इस पर एक वीडियो बनाया था, आप उसको देख सकते हैं और बहुत ही अच्छे से इसको कॉम्प्रिहेंसिवली कवर किया गया था। लेकिन मैं आपको ब्रीफली ये बता देता हूं कि हमारे पास जो वेस्टर्न नदियां हैं यानी कि इंडस, चेनाब और झेलम, इन नदियों को हम इरिगेशन के लिए यूज़ नहीं कर सकते। इनका पानी केवल पीने के लिए, लोगों की, लोगों के घरों का जो डोमेस्टिक यूजेज है उसके लिए लिया जा सकता है। और हम ऐसे प्रोजेक्ट बना सकते हैं जिसको कहते हैं रन ऑफ द रिवर, जहां पर पानी को बहुत बड़े स्तर पर स्टोर नहीं किया जाता है। Run of the river project में क्या होता है कि बड़े डैम की जरूरत नहीं होती है, छोटा सा डैम बनता है और उसमें भी पानी डेली छोड़ना पड़ता है, तभी पानी, तभी बिजली का उत्पादन हो पाता है। तो बेसिकली उसमें रिवर का फ्लो कहीं ऑब्स्ट्रक्ट नहीं होता है, केवल कुछ समय के लिए, कुछ घंटों के लिए वो ऑब्स्ट्रक्ट होता है। मोस्टली वो जितना फ्लो पीछे से आ रहा है उतना ही आगे चला जाता है। तो ये ट्रीटी जब साइन हुई थी तो उस समय दोनों देशों के बीच में एक मैकेनिज्म स्थापित किया गया था कि अगर आप कोई भी प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज करनी होगी और एक दूसरे की सहमति के बिना इस तरह के प्रोजेक्ट्स नहीं बन सकते हैं। यानी कि भारत को इन तीन नदियों पर प्रोजेक्ट बनाने की अनुमति है, लेकिन उसमें कई सारे टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। तो पाकिस्तान उन टर्म्स एंड कंडीशंस का फायदा उठाते हुए हमेशा ऑब्जेक्शन उठाता रहा है, जैसे कि किशन गंगा प्रोजेक्ट पर बहुत लंबे समय तक ऑब्जेक्शन था, पाकल दुल प्रोजेक्ट पर भी ऑब्जेक्शन है, लोअर कालनाई प्रोजेक्ट पर, ये तो रिवर चनाब पर ही है, इस पर भी ऑब्जेक्शन है। तो ये सारे प्रोजेक्ट्स बहुत समय से अटके रहे थे, लेकिन 2013 में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन ने जब किशन गंगा प्रोजेक्ट के केस में हमारे फेवर में रूल किया तो उस पर तुरंत काम स्टार्ट हुआ और 2018 में उसे इनॉग्रेट भी कर दिया गया था। अब यही वाला जो बेसिस, इसी बेसिस पर हम दूसरे प्रोजेक्ट्स भी बना रहे हैं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान ऑब्जेक्शन तो करता ही है। तो 2013 में इस प्रोजेक्ट की नींव रखी गई थी, यानी किस वाले की, चिनाब पर ratle project की, और उसके बाद से पाकिस्तान के ऑब्जेक्शन के बाद काम कुछ समय के लिए रुका रहा था। 2017 में वर्ल्ड बैंक ने यह कह दिया कि हाँ, भारत को अलाउड है कि वो ये डैम बना सकता है। फिर 2018 में स्टेट गवर्नमेंट ने प्रपोजल भेजा था केंद्र सरकार के पास जॉइंट वेंचर बनाने के लिए। 2019 में एक एमओयू हुआ, लेकिन अब 2021 में फिर से एक फ्रेश एमओयू साइन हुआ है। तो वैसे हमारे पास 2018 से ये ऑप्शन था कि हम काम चालू कर सकते थे, लेकिन ये तो भारत के ही इंटरनल ब्यूरोक्रेटिक प्रोसीजर्स के कारण 3 साल से अभी तक काम स्टार्ट नहीं हुआ है। कुल मिलाकर बात आपको ये याद रखनी है कि indus water treaty भारत को ऐसा नहीं है कि ब्लैंकली कोई भी डैम बनाने से रोक देती है, लेकिन वो डैम कुछ स्पेसिफिक तरह के हो सकते हैं और कुछ स्पेसिफिक कार्य के लिए हो सकते हैं। इरिगेशन के लिए हम वेस्टर्न रिवर्स का पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब बात करते हैं एनएचपीसी की। तो एनएचपीसी jammu kashmir में बिजली का बहुत बड़ा सप्लायर है, इसके बारे में आपको ब्रीफली आइडिया होना चाहिए। एनएचपीसी ने 20,780 करोड़ का लगभग इन्वेस्टमेंट किया है पिछले 4 दशकों में, लेकिन कई प्रोजेक्ट्स पर आतंकवाद का खतरा भी मंडराता रहता है। एनएचपीसी का प्लान है कि टोटल 3,814 मेगावाट के प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए जाएं union territory of Jammu and Kashmir में। इनमें बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं वो हैं 800 मेगावाट का बुरसर प्रोजेक्ट, पाकलदुल ये भी एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, कीरू और क्वार, ये सभी जॉइंट वेंचर्स होंगे एनएचपीसी और दूसरे स्टेट गवर्नमेंट की सब्सिडरीज के बीच में। तो इसी के साथ ये शॉर्ट एंड सिंपल सा वीडियो समाप्त होता है। आई होप आपको ये जानकारी इंटरेस्टिंग लगी। अगर लगी तो लाइक बटन पर जरूर क्लिक करें। Thank you very much for watching this. Have a great day.